जैसे ही नागिन 6 को बंद कर दिये गया है फैंस काफे ज़रा एकसारेट हो गए कि आप नागिन 7 भी हमें देखने को मिलने वाला है हमें कब से देखने को मिल सकता है इसके बार मैं आपको इस वीडियो में बताएंगे तुडियो को पुरा देखना ना बुलेगा अरमार चाल जहाँ पर हमें स्टोरी के बारों में पता चला था जिससे पता चल रहा है कि नागिन 7 में एक नई फ्रेश स्टोरी आपको दिखने को मिलने वाली है बता आ जा रहा है कि नागिन 7 की स्टोरी काफी धमाकेदार होने वाली है जो नागिन 6 नागिन 5 से काफी अलग होगी और 200 के 47P पर काफी 30 काम चल रहा है और पता चल रहा है कि 500 को जल्दी ही लाने का प्लान ये लोग ले रहे हैं नागिन6 के अलवा भी बेकाबुसों को भी बंद कर दिया गैं नागिन7 के Meaker ने डिससन ले लिया था कि नागिनस7 को बंद करने के बाद ही हम कुछ सोच सकते इसलिए उन्होंने नागेन सेवन पर काफी ज़रा ध्यान दे रहे हैं अगर हम बात करें कि नागेन सेवन में कौन में लीड के तोर पर देखने को मिल सकता है ऐसा बता जा रहा है कि प्रियंका चाहर चोधरी आपको नागेन सेवन ने में लीड का रोल प्ले करती हैं आपको देखने को मिल सकती है इनके अलाव अभी नागेन सेवन में आपको में लीड के तोर पर देखने को मिल सकती है संबूर तोकिर खान और अरजना गौतम इन में से किसी भी एक्टरेस को भी फाइनल या फिर आप्रोच नहीं किया गया है जिस वज़े से फैंस काफि ज़रा एकसरेड है कि नागेन सेवन में कौन सी में लीड हमें देखने को मिल सकती है कुछ सोर्से से ये भी बता चला है कि नागेन सेवन का हमें नया प्रोच देखने को मिल सकता है हो सकता है कि इस साल के इंड तक रिलिस गर दिया जाए अब ही फिलाले कनफरम नहीं है आप कनफरम मानके मत चलिए अगर हम बात करेगे कि ये इसहों में कब से देखने कुमल सकता है तो ऐसा बताया जा रहा है कि इसओ को अगले साल से स्टार्ट किया जा सकता है अब ये बताना कम ने होगा कि नागेन 7 पर काफी तीज़ से काम चल रहा है तो नागेन 7 को जल्दी लाने का प्लान एक तक अपूर ले सकती हैं एन तब तक कि लिबाएंड टीक केर